प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब एड और नेवर मिस अनादर अपडेट असलाम अलेकूम वेलकम टू मैच यूनल टेक्निकले में अचली शुरू करते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि अपने किसी भी शौमी मूबाइल में वाटसप की नोटिफिकेशन को डिसेबल कैसे करें तो सबसे पहले मैं अपने दूसरे वाले वाटसप को उपन करता हूँ और अपने पहले वाले वाटसप पर मैसेज कर देता हूँ तो जैसा के उपर के तरफ हम देख सकते हैं मुझे floating notification मिल चुका है और आपको notification बार पे भी notification देखने को मिल जाता है तो इसको totally disable करने के लिए आपको सबसे पहले अपने WhatsApp को long press करना है और इसके बाद i button पर tap करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का page देखने को मिल जाएगा अगर आपको इस पेज देखने को नहीं मिलता है तो इसके लिए आपको अपने mobile के settings को open करना है और नीची के तरफ स्वाइब करने के बाद apps वाले option पर क्लिक करना है अब यहां दूसरे नमबर पर manage apps वाले option पर tap करेंगे तो आपके mobile के सारे installed or system apps आपको मिल जाएंगे तो आपको उपर के तरफ सर्च बार पर जाना है और यहां पर WhatsApp करके सर्च करना है तो आपके mobile के दोनों WhatsApp आपको मिल जाएंगे और दोस्तों यहां पर आप lock screen notification और floating notification को disable कर सकते हैं अगर आप सभी जगाओं से notifications को disable करना चाहते हैं तो आपको first में show notifications इस वाले option को disable कर देना है और इसके बाद चलते हैं मेरे दोसरे वाले WhatsApp पर और आप लोगों को दिखाने के लिए मैं दोबारा से एक message send करके दिखा देता हूँ तो जैसा के message send करने के बाद उपर यह तरफ आप देख सकते हैं मुझे कोई भी floating यह नोटिफिकेशन बार पे message देखने को नहीं मिला अगर आप अपने first WhatsApp को open करते हैं तो आपको message देखने को मिल जाएंगे तो इसी तरह आप भी अपने show me mobile के WhatsApp नोटिफिकेशन को easily disable कर सकते हैं